जय माताजी स्टुडेंट्स वेलकम टू आवर यूटूब चनल ध्यान कॉमर्स दे की ओफ सक्सेस जय माताजी स्टुडेंट्स बच्चों इंकम फ्रॉम सेलेरी में आगे हम ग्रेज्विटी की कुछ एक्जाम्पल्स अब्जव कर चुके हैं आज हमें देखना है बहुत इंपॉर्टन पार्ट छोटा सा इससा है बट फिर भी ध्यान रखना जरूरी है वह हमारा entertainment allowance बच्चों entertainment allowance में अगर non-government employee है तो वो जो allowance की amount है यहाँ पे बच्चों ग्रेज्विटी से उल्टा पार्ट है ग्रेज्विटी में ग्रेज्विटी 100% एक्ज्विटी में जैसे आगे हम देखते थे ग्रेज्विटी में की list of the following याने actual entertainment allowance maximum amount जो है उसके limit बच्चों 5000 रूपीज है यहाँ पे जबकि ग्रेज्विटी में maximum amount थी 20 लेक रूपीज and 1 by 5 of basic salary जो की हम yearly में ही calculate करेंगे तो उसके बाद हमें मिलेगी exempted value exempt amount of entertainment allowance उसमें से actual में से exempted minus करेंगे that will be our taxable entertainment allowance तो बच्चों exercise में जाते हैं sum number 2 question में दिया हुआ है book में अगर आपके वास book नहीं है तो question में यहाँ पे screen पे भी side में रख रहा हूं the previous year was Rs. 64,000 basic salary जो है बच्चो 64,000 per month लिखा हुआ है यहाँ पे तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे title में दे देते हैं title हम लिखते हैं computation of taxable entertainment allowance of miss pushpa ben ठीक है अब जो salary दी हुई है यहाँ पे बच्चों per month दी हुई है यहाँ पे जो हम लिख रहे है one by five of basic salary उसे हमें calculate करना पड़ेगा yearly के हिसाप से ठीक है 64,000 per month है तो उसके 12 महीने के इसाप से 7,68,000 है यहाँ पे हमें लेना है उसका one by five one fifth of the basic salary ठीक है तो that is हम यहाँ पे लेंगे one by five of 7,68,000 और यह 7,68,000 कैसे आया तो 64,000 into 12 करेंगे तो 7,68,000 हमें मिलने वाली है उनकी salary जो है basic salary per year right तो यह खाज एक ध्यान रखना है तो यह per year में convert करेंगे उसके साथ उन्होंने बताया हुआ है कि उनको जो entertainment allowance है government employee है naturally she was getting allowance of rupees 1,000 याने जो receive किया गया 1,000 per month है तो इन्टो हमें 12 करना है तो actual जो उनको मिला हुआ है entertainment allowance that is 12,000 तो वो actual amount लेंगे हम यहाँ पे ठीक है 12,000 आपकी जो maximum amount है वो है 5,000 है and 1 by 5 of 7,68,000 करेंगे 1 by 5 of 7,68,000 तो जो वो amount मिलेगी हमें that is 1,53,600 अब इन तीनों में whichever is less as usual वह concept है और वो whichever is less is exempted तो वो amount हमारी जो है 5,000 है तो 5,000 से जादा exemption मिलता नहीं यहाँ पे जैसे graduate में 20 लेक तक मिलता था maximum तो हमारे पास actual entertainment allowance है 12,000 माइनस 5,000 हम deduct तरेंगे तो taxable amount हमें मिलेगी 7,000 याने entertainment allowance जो pushpa band का है वो taxable होगा rupees 7,000 ठीक है तो यह पहला example हुआ छोटे-छोटे तो तीन examples ही है इसमें एकाद illustration है यहाँ पे हम और एक छोटा सा sum देख लेते हैं sum number 7B बच्चों मगर याँ दिये रखना है यहाँ पे entertainment allowance में हम 1 by 5 of basic salary लेते हैं 7B दूसरा जो sum है आप observe कर पाओ के question पे यहाँ पे उन्होंने दिया है Mr. A is an employee of गुजरात सची वाल है ठीक है नेचरली government employee है और उनसे related detail दी गई है basic salary 20,000 per month है again यहाँ पे भी per month दिया गया है तो basic salary yearly हम कर लेंगे तो that will be rupees 2,40,000 per year हो जाएगा ठीक है entertainment allowance calculate करना है बाद में उसके बाद dearness allowance not included commission not included bonus not included क्योंकि हम यहाँ पे 1 by 5 of क्या लेने वाले है basic salary तो 1 by 5 of हमें करना होगा खाली 2,40,000 बाकि DA include नहीं करना है commission include नहीं करना है यहाँ पे कुछ भी include नहीं करना है बच्चो entertainment allowance was 2,000 per month तो यहाँ पे 2,000 per month यहाँ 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 ली वो 2,40,000 जो है बच्चो उसको 5 से divide करेंगे तो that will be 48,000 and again जादा तर entertainment allowance maximum limit हमारे पास 5,000 है यही आएगा तो 24,000 जो है उसमें से हम 5,000 deduct करेंगे तो taxable जो entertainment allowance है बच्चो वो होगा हमारा 19,000 रूपीज तो बच्चो छोटा सा यह section हुआ हमारा entertainment allowance से related जिसकी maximum limit हमारे पास है यहाँ पे 5,000 तो next अब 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 जोब करेंगे हम house rental allowance याने की HR इसलिए नच्चिछ यहाँ ब्लीक 씨 ब्लीक 단or चोडिộंता लुए भास्चा वीकान काश्माश पासु HEY